ये हैं पटना के रहने वाले धर्मा जो पटना जंक्षिन पर कुली का काम करते हैं खास बात ये है कि भले ही ये कुली का काम करते हैं लेकिन इनकी सुरक्षा में दो बॉडी गाड तैनात है एक पुलिस कर्मी और एक जी आर्पी से दरसल 27 अक्टूबर 2013 में पटना के गांधी मैदान में गुझरात के ततकालीन मुख्यमंत्री नरींद्र मोधी की रैली का आयोजन हुआ उस दोरान उन्होंने कैसे अपराधी को पकड़ाया था जिसके बाद पाकिस्तान से उन्हें धम क्यामिलने लगी इसके बाद उन्होंने मदद की को हाड लगाई ऐसे में उन्हें दो-दो सरकारी बोडी कार्ट प्रदान किये गए 27 सक्टूबर 2013 में परदान मंत्री नरील्दर मुर्दी आने वाले थे गंधी बाइदान में तब सड़े 9 बजे की घटना है सवचाले 10 नमर पर बम बलाश्ट हुआ उसी को इम्ताज अंसारी को सवचाले में मैं पकड़ा उसी के संदर में दूनों बोडी गाड हमरा हाथ से लिए जी आरपी का सोरह से है और मनलब भी जीला से अप्रिल से विला है रात में थोड़ा दिकत है कि आवास हम डियर हम जीम साहिव से भी रिसीव कराए है रिक बुड़ा गाड है हमरा अथियार रखिले का जगव नहीं है रात में नहीं रहते हैं लेकिन हम दी यह रामाजीम साहिव से अगरोह करेंगे कि हमको तुरत आवास दिया जाए हम भी सुरावचित रहें हमरा बड़ गार जाते हैं इसा घार ले जाते हैं तो जाते हैं पटना के बाहर भी जाते हैं तो लेके जाते हैं दुन्रों ने सुरा में 23 में अपरिल अपरिल में जो भी मिला है अदेश हुआ तो सुराचा सिमीती बोर में पास को के तो मिला है उनके साथ से साथ महिना से हैं तो सुराचा के दिश्टी को सिनके साथ हमको लगा गया है पर्थान मंत्री का प्रोग्राम ता उसमें कुछ ऐसा का मजूबा किये हैं से सरकार इनको बडिगार मुहया करा जाए है और उन्हीं सरकार के द्वारा हम लोग आए हम भेजा गया हम जी रपी से भिलाओं करते हैं एक जीला से हैं हम लोग तोनों है हम साथे रते हैं हाँ हार हमें साथे रते हैं हम बहुर की जाते हैं और बाहर भी जाते हैं